हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का @study Nonstop चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग General Science के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और जितने भी क्वेश्चंस मैंने सेलेक्ट किए हैं सारे क्वेश्चंस Railway के प्रीवियस ईयर एग्जाम से पूछे जा चुके हैं किसी न किसी एग्जाम में, तो सारे ही क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों, इसी तरह से 25 क्वेश्चंस की सीरीज में लेकर के डेली आपके लिए लाता हूँ। तो अगर आप पिछले वीडियोस देखना चाहते हैं इस सीरीज के, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जहां से पिछले सभी वीडियोस आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, पौधों में बौनापन निम्नलिखित में से किसके उपचार द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है? तो पौधों में पांच तरह के हार्मोन पाए जाते हैं। एक होता है जिब्रेलिन, दूसरा ऑक्सिन, तीसरा साइटोकाइनिन, इसके अलावा इथाइलिन और एब्सिसिक एसिड। ये पांच तरह के हार्मोन होते हैं। अगर हम बात करते हैं जिब्रेलिन की, तो जिब्रेलिन ये बीजों के अंकुरण को प्रेरित करता है, ठीक है, जर्मिनेशन या बीजों के अंकुरण को प्रेरित करता है। और इसके अलावा ये तने की लंबाई की वृद्धि को प्रेरित करता है, ठीक है, तने की लंबाई की वृद्धि को ये प्रेरित करता है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है जिब्रेलिक एसिड, जो कि तनों की लंबाई की वृद्धि को प्रेरित करता है। तो इसके द्वारा बौनापन पौधों का दूर किया जा सकता है, ठीक है। और इसके अलावा ऑक्सिन हार्मोन की बात करते हैं तो ये पौधों में ओवरऑल ग्रोथ के लिए जिम्मेदार होता है। ओवरऑल ग्रोथ का मतलब कि लंबाई, मोटाई, जड़ों की लंबाई, मतलब सभी तरह की ग्रोथ के लिए ये जिम्मेदार होता है, ठीक है। और इसके अलावा फ्लावरिंग को यानी कि फूलों के खिलने को भी ये ऑक्सिन हार्मोन प्रेरित करता है और फलों को पकने में भी सहायता करता है, ठीक है। तो इसके जो है कई कार्य हैं, लेकिन मुख्य जो कार्य है ये ग्रोथ के लिए, ऑल ओवर ग्रोथ के लिए और फूलों को खिलने के लिए प्रेरित करता है, ठीक है। और साइटोकाइनिन की बात करते हैं तो साइटोकाइनिन हार्मोन जो है ये कोशिका विभाजन में मदद करता है। कोशिका विभाजन होगा तभी नई कोशिकाएं बनेगी, तो एक तरह से ये भी जो है ग्रोथ के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक है, साइटोकाइनिन। तो ये जो है इसका मुख्य कार्य होता है कोशिका विभाजन। इथाइलिन की बात करते हैं तो इथाइलिन हार्मोन का मुख्य कार्य होता है ये फलों को पकने में सहायता करता है, ठीक है, फलों को पकने में सहायता करता है इथाइलिन हार्मोन, और ये गैसीय अवस्था में होता है। क्वेश्चन आता है कि कौन सा पादप हार्मोन गैसीय अवस्था में होता है, तो इथाइलिन जो है गैसीय अवस्था में होता है। और एब्सिसिक एसिड की बात करते हैं तो ये जो है पौधों की वृद्धि को रोकता है। एक समय आता है जब पौधे वृद्धि करना बंद कर देते हैं, उनकी लंबाई बढ़ना बंद हो जा बंद हो जाती है, तो ये जो है एब्सिसिक एसिड के कारण होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन ए जिब्रेलिक एसिड हो गया। अगला क्वेश्चन है, फास्फोरस की परमाणुता क्या है? तो परमाणुता यानी कि एटॉमिसिटी। तो परमाणुता क्या होती है? तो एक अणु बनाने के लिए जितने परमाणु की आवश्यकता होती है उसे उस तत्व की परमाणुता कहते हैं, ठीक है, या एटॉमिसिटी कहते हैं। तो कुछ तत्व एकल परमाणविक होते हैं, जैसे कि हीलियम, आर्गन, तो यहाँ पे ये जो है एक अणु बनाने के लिए इसके एक ही एटम की ज़रूरत होती है, हीलियम का एक ही एटम, आर्गन का एक ही एक ही एटम। इसी तरह से ये नेचर में पाया जाता है। तो इनको क्या कहते हैं? एकल परमाणविक या मोनो एटॉमिक कहते हैं। द्विपरमाणविक की बात करते हैं तो इनका एक अणु जो है कम से कम दो एटम से मिलकर के बना होता है, जैसे कि हाइड्रोजन गैस या ऑक्सीजन गैस। ठीक है, तो ये जो है द्विपरमाणविक हैं क्योंकि हाइड्रोजन अकेले, हाइड्रोजन का एक एटम अकेले जो है नेचर में नहीं पाया जाता। हाइड्रोजन के दो एटम मिलकर के क्या बनाते हैं? हाइड्रोजन गैस। तो हाइड्रोजन गैस कैसा होता है? द्विपरमाणविक या di atomic, oxygen gas di atomic या द्विपरमाणविक होती है। और इसके अलावा होता है त्रिपरमाणविक। ठीक है, त्रिपरमाणविक कौन से होते हैं? तो एक अणु बनाने के लिए तीन परमाणु की आवश्यकता होती है, तो उनको कहते हैं त्रिपरमाणविक। ठीक है, जैसे कि ओजोन। ठीक है, ओजोन, तो ऑक्सीजन के तीन एटम मिलकर के ओजोन गैस बनाते हैं। तो ओजोन गैस कैसा हो जाएगा? तो ओजोन हो जाएगा त्रिपरमाणविक, ठीक है, या ट्राई एटॉमिक। और इसके अलावा चतुष्परमाणविक होते हैं, तो चतुष्परमाणविक जैसे फास्फोरस होता है, तो इसका जो है चार एटम मिलकर के एक अणु बनाते हैं फास्फोरस का। तो यहाँ पे फास्फोरस का ही पूछा गया है, तो ये कैसा होता है? ये चतुष्परमाणविक या टेट्रा एटॉमिक कहते हैं। ठीक है, तो चतुष्परमाणविक होता है फास्फोरस। और बहुपरमाणविक या पॉलीएटॉमिक किसको कहते हैं? तो जब चार से ज़्यादा एटम्स की ज़रूरत होती है किसी तत्व को एक अणु बनाने के लिए, तो उसको कहते हैं बहुपरमाणविक। जैसे कि सल्फर, तो सल्फर का जो है आठ एटम मिलकर के सल्फर का एक अणु बनाता है, तो सल्फर जो है कैसा होता है? बहुपरमाणविक होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग सटीक पीएच मापने के लिए एक संकेतक के रूप में किया जाता है? तो संकेतक यानी कि इंडिकेटर, जो अम्ल और क्षार की पहचान करते हैं उनको संकेतक या इंडिकेटर कहते हैं। तो अगर हम बात करते हैं इओसिन, फिनोप्थिलिन और लिटमस की, तो ये अम्ल या क्षार की पहचान कर सकते हैं, लेकिन पीएच मान सटीक तरीके से नहीं बता सकते हैं। ठीक है, पीएच मान ये नहीं बता पाते हैं। पीएच मान बताने के लिए यूनिवर्सल इंडिकेटर का प्रयोग किया जाता है। यूनिवर्सल इंडिकेटर जो कि कई तरह के कंपाउंड्स को मिला करके बनाया जाता है, तो ये अलग-अलग हाइड्रोजन आयन सांद्रता के लिए अलग-अलग कलर देता है। ठीक है, तो उन कलर से हम पहचान सकते हैं कि उसका पीएच मान क्या होगा। यहाँ पे दिया गया है अलग-अलग कलर के लिए, ठीक है, पीएच मान कितना होगा। मान लीजिए किसी का कलर ये है तो उसका पीएच मान कितना होगा, आठ। तो जो यूनिवर्सल इंडिकेटर सॉल्यूशन होता है तो इसको जो है विलयन में डालते हैं, तो उस विलयन का कलर चेंज होकर के वो कलर जो है बदल जाता है। जैसा कलर आता है उसके अकॉर्डिंग जो है पीएच मान उसका हम डिसाइड करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, यूनिवर्सल इंडिकेटर। अगला क्वेश्चन है, अंडा अंडाशय से गर्भाशय में किसके माध्यम से लाया जाता है? तो अंडा यानी कि ओवम, तो ये कहाँ पे बनता है? तो अंडा बनता है ओवरी में, ये दोनों ओवरीज होती हैं तो यहाँ पे बनता है। और इसके बाद जो है गर्भाशय में ये यूटेरस है, तो यहाँ पे गर्भाशय में जो है ये किसके द्वारा आता है? तो फैलोपियन ट्यूब्स के द्वारा आता है। फैलोपियन ट्यूब्स जिसको हिंदी में कहते हैं डिम्ब वाहिनी या इसको ओविडक्ट भी कहते हैं। ठीक है, तो डिम्ब वाहिनी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में घुमाई जाती है तो इसके ऊपर किया गया कार्य क्या होगा? तो कार्य यानी कि वर्क डन, इसका फॉर्मूला होता है F into S into cos theta. F क्या होता है? बल होता है, एस होता है विस्थापन और कॉस थीटा तो बल और विस्थापन के बीच का जो कोण होता है उसका कॉस लेते हैं। ठीक है, तो कोई वस्तु है उसको जब हम सर्कुलर मोशन में इसको घुमाते हैं तो कोई भी वस्तु अगर वृत्ताकार पथ में घूमती है तो अंदर की ओर एक बल लगता है जिसको अभिकेंद्र बल कहते हैं या सेंट्रीपेटल फोर्स कहते हैं, तो उसी के कारण ये वृत्ताकार पथ पर गति कर पाती है। तो ये बल जो है अंदर की ओर लगता है और इसका विस्थापन इधर की ओर होता रहता है। ठीक है, तो ये जो एंगल होता है 90 डिग्री का होता है, 90 डिग्री का एंगल होता है। तो यहाँ पे कॉस थीटा की जगह हम क्या लेते हैं, कॉस 90 डिग्री लेते हैं और कॉस 90 डिग्री का मान कितना होता है, तो जीरो होता है। ठीक है, तो यहाँ पे कॉस 90 की जगह जीरो आ जाता है और इसका जब एफ इंटू एस में मल्टीप्लाई होता है तो यहाँ पे वैल्यू जो आती है वो जीरो आती है। तो यानी कि वर्क डन किसके बराबर होता है, तो शून्य यानी कि जीरो के बराबर होता है। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पौधे में कौन सा ऊतक कोशिका विभाजन में सक्षम होता है? तो जो पादप ऊतक होते हैं यानी प्लांट टिश्यू, ये मुख्य रूप से दो तरह के होते हैं। एक होते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जिनको कहते हैं विभज्योतक ऊतक, और एक होते हैं परमानेंट टिश्यू जिसको कहते हैं अस्थायी ऊतक। ठीक है, तो जो विभज्योतक ऊतक होते हैं इनमें कोशिका विभाजन होता रहता है और उसके बाद यही कोशिकाएं, यही ऊतक जो है बाद में स्थायी ऊतक बन जाते हैं, फिर इसमें कोशिका विभाजन बंद हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, विभज्योतक ऊतक में कोशिका विभाजन होता है, स्थायी ऊतक में नहीं होता है। ठीक है, और जो स्थायी ऊतक होते हैं ये दो तरह के होते हैं, एक होते हैं सरल अस्थायी ऊतक जिनको कहते हैं सिंपल टिश्यू, और एक होते हैं जटिल अस्थायी ऊतक यानी कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू। सरल अस्थायी ऊतक तीन तरह के होते हैं, एक होते हैं स्क्लेरेन्काइमा, एक होता है कोलनकाइमा और एक होता है पैरेन्काइमा। ये तीन तरह के सरल अस्थायी ऊतक होते हैं। और जटिल अस्थायी ऊतक कौन कौन से होते हैं, तो जाइलम और फ्लोएम, ये जटिल अस्थायी ऊतक होते हैं। ठीक है, और ऊतक के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो ऊतक के अध्ययन को कहते हैं हिस्टोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, किसी गोलाकार दर्पण के परावर्तक सतह के व्यास को क्या कहा जाता है? तो गोलाकार दर्पण यानी कर्व मिरर, तो इसमें उत्तल दर्पण भी आ जाता है, अवतल दर्पण भी आ जाता है। तो यहाँ पे एक अवतल दर्पण दिया गया है यानी कॉन्केव मिरर। इसके इस तरफ जो है पॉलिश है, जिधर पॉलिश होती है उस तरफ की सरफेस को कहते हैं सिल्वर्ड सरफेस, और जिधर पॉलिश नहीं होती है उधर की सरफेस को कहते हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस। इधर जो है ऑब्जेक्ट रखा जाता है उसका प्रतिबिंब देखने के लिए, तो इधर की सरफेस को रिफ्लेक्टिंग सरफेस या परावर्तक सतह कहते हैं। ठीक है, और जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होती है उसके बीचों बीच में जो बिंदु होता है उसको पोल कहते हैं। ठीक है, पोल या ध्रुव कहते हैं।
और पहले ये जो है कांच का गोला रहा होगा, पहले ये कांच का गोला रहा होगा, उसमें से इतना हिस्सा काट करके इसका दर्पण बना दिया गया है, इसमें पॉलिश पीछे करके। तो ये जो कांच का गोला रहा होगा, इसका कोई केंद्र रहा होगा, तो जो इसका केंद्र होता है उसको कहते हैं वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र या सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। वक्रता केंद्र से लेकर के पोल तक की दूरी को क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं रेडियस। इसको क्या कहते हैं, रेडियस यानी कि वक्रता त्रिज्या कहते हैं। और जो फोकस बिंदु होता है वो पोल और वक्रता केंद्र, यानी कि यहाँ से सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीचों बीच में बिंदु होता है, उसको फोकस बिंदु कहते हैं। ठीक है, और ये हो जाती है यहाँ से यहाँ तक प्रिंसिपल एक्सिस। और जो परावर्तक सतह है, ये जो परावर्तक सतह है रिफ्लेक्टिंग सरफेस, इसके व्यास को यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी को क्या कहा जाता है, तो इसको कहते हैं अपर्चर। ठीक है, इसको अपर्चर कहते हैं। ये होती है लाइनर अपर्चर। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा अपर्चर। अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन के निम्न ऑक्साइड में से किसको लॉफिंग गैस के नाम से जाना जाता है? तो लॉफिंग गैस, लॉफिंग गैस कहते हैं नाइट्रस ऑक्साइड को। इसका फॉर्मूला होता है एन टू ओ। ये क्या है, नाइट्रस ऑक्साइड। ठीक है, तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पे एन ओ है तो ये होती है नाइट्रिक ऑक्साइड, एन ओ टू है तो ये क्या होती है, तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, एन टू ओ फाइव ये क्या होती है, तो ये होती है नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यदि 10 ओम के एक प्रतिरोधक में 1.5 एम्पियर की धारा बनी रहती है तो एक मिनट में निष्कासित ऊर्जा की मात्रा क्या होगी? तो जो ऊर्जा होती है इलेक्ट्रिक एनर्जी, इसका फॉर्मूला होता है P इंटू टी। ठीक है, तो यहाँ पे टी तो दिया गया है, टाइम दिया गया है एक मिनट, लेकिन पावर यहाँ पे नहीं दी गई है। तो पावर निकालने के लिए तीन फॉर्मूले मैं आपको बता दे रहा हूँ यहाँ पे। एक तो होता है P equal to V into I, अगर वोल्टेज और करंट दिया गया है तो P equal to V into I से निकालेंगे। और एक फार्मूला होता है P equal to I square R, तो अगर करंट दिया गया है आई और रजिस्टेंस दिया गया है प्रतिरोध, तो इस फॉर्मूले से निकालेंगे। और एक फार्मूला होता है P equal to V square upon R, तो अगर वोल्टेज और रजिस्टेंस दिया गया है तो इस फॉर्मूले से निकालेंगे। तो यहाँ पे क्या दिया गया है, प्रतिरोध दिया गया है दस ओम और धारा दी गई है वन पॉइंट फाइव एम्पियर, तो यानी कि इस फॉर्मूले से हम इसको निकाल लेंगे। ठीक है, पावर को, तो यहाँ पे पावर की जगह हम लिख देंगे आई स्क्वायर आर. ठीक है, और यहाँ पे टी, तो equal to I square R T, ये डायरेक्ट फार्मूला भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आई का मान कितना है, तो 1.5, तो 1.5 का यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा और आर दिया गया है 10 ओम और टाइम कितना दिया गया है एक मिनट, तो इसको सेकेंड में हम लिखेंगे 60 सेकेंड। ठीक है, तो 1.5 का स्क्वायर हो जाता है 2.25 और मल्टीप्लाई दस इंटू सिक्सटी। ठीक है, तो यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो ये आ जाएगा तेरह सौ पचास जूल, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, न्यूलैंड के आवर्ती वर्गीकरण के अनुसार दसवां तत्व निम्नलिखित में से किसके जैसा होगा? तो न्यूलैंड इन्होंने मेंडलीफ के पहले तत्वों का वर्गीकरण किया था, इसके लिए इन्होंने परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में तत्वों को अरेंज किया था और ये कहा था कि हर आठवां तत्व अपने से पहले तत्व की प्रॉपर्टी के जैसा होगा। ठीक है, मतलब कि हर आठवें तत्व की प्रॉपर्टी पहले तत्व की प्रॉपर्टी से लगभग मैच करती रहेगी। तो यहाँ पे बताना है दसवां तत्व किससे मैच करता रहेगा, तो दसवां तत्व सातवें तत्व से मैच करता रहेगा। ठीक है, पहला तत्व आठवें तत्व से मैच करता रहेगा, यानी कि सात तत्व बाद जो है जो तत्व आएगा उससे मैच करता रहेगा। ठीक है, तो इसी तरह से जो तीसरा तत्व होगा इसके सात तत्व बाद दसवां तत्व आएगा, तो दसवें तत्व की प्रॉपर्टी और तीसरे तत्व की प्रॉपर्टी लगभग आपस में मैच करती रहेगी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, तीसरा तत्व। अगला क्वेश्चन है, खाने का नमक NaCl किससे बना होता है? तो NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड, तो इसके लिए जो है NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और HCl यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड की क्रिया कराई जाती है, तब बनता है NaCl और इसके अलावा H2O। ठीक है, तो ये हो जाता है सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक। तो यहाँ पे जो है NaOH ये क्या है, तो ये जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड है जो कि एक प्रबल क्षार होता है, एक प्रबल क्षार होता है। और HCl क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो कि प्रबल अम्ल होता है। ठीक है, प्रबल अम्ल होता है। तो यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार से मिलकर के बना होता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में से किसमें कुल तीन कोश और बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन केवल अट्ठारहवें ग्रुप के तत्वों में होते हैं। अट्ठारहवें ग्रुप में कौन कौन से तत्व होते हैं? तो हीलियम होता है, नियॉन होता है, ऑर्गन होता है। इसको आप सॉल्टिक से याद रख सकते हैं, हीना, नीना और करीना की xerox Rani. Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ठीक है, तो इस शॉर्टिक से आप इसको याद रख सकते हैं। तो हीलियम की बात करते हैं तो इसका परमाणु क्रमांक होता है दो, तो आखिरी कक्षा में इसमें जो है दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। और नियॉन की बात करते हैं तो नियॉन का परमाणु क्रमांक होता है दस, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाता है दो और आठ। तो यहाँ पे आखिरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन यहाँ पे कितने कोष हैं, तो दो कक्षाएं हैं। ठीक है, तो यहाँ पे तीन कोष वाला बताना है। तो ऑर्गन जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है इसका अट्ठारह होता है, तो यहाँ पे दो आठ दस आठ अट्ठारह, तो यहाँ पे तीन कक्षाएं भी हो जाती हैं और अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन भी हो जाते हैं। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑर्गन, ऑप्शन सी। ठीक है, क्रिप्टॉन की बात करेंगे तो यहाँ पे जो है इसका परमाणु क्रमांक होता है छत्तीस, यानी कि दो आठ दस अट्ठारह अट्ठाईस और अट्ठाईस आठ छत्तीस, तो यहाँ पे चार कक्षाएं हो जाएंगी, तो इसलिए जो है क्रिप्टॉन नहीं हो सकता, ऑर्गन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहाँ राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, मनुष्यों में अनैच्छिक क्रियाएं जैसे कि रक्त दबाव, लार, उल्टी, इसको जो है किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो अनैच्छिक क्रियाएं जिस पर हमारा कंट्रोल नहीं होता है तो इसको नियंत्रित किया जाता है मेडुला ऑब्लांगेटा के द्वारा। मेडुला ऑब्लांगेटा अनैच्छिक क्रियाओं जैसे कि रक्त दबाव, लार, उल्टी, श्वसन, खांसना, छींकना, इन सबको जो है मेडुला नियंत्रित करता है या मेडुला ऑब्लांगेटा। ठीक है, ये पश्च मस्तिष्क में पाया जाता है। पश्च मस्तिष्क जो कि हिंड ब्रेन जिसको कहते हैं, हिंड ब्रेन या पश्च मस्तिष्क। तो इसके तीन भाग होते हैं, एक होता है पोन्स और एक होता है मेडुला ऑब्लांगेटा, सेरिबेलम, ये तीन पार्ट होते हैं। पोन्स की बात करते हैं तो ये जो है न्यूरॉन्स का मार्गदर्शन करता है, इसके अलावा मूत्राशय को कंट्रोल करता है और चेहरे के हाव भाव को नियंत्रित करता है। ठीक है, और सेरिबेलम ये ऐच्छिक क्रियाओं को, ऐच्छिक क्रियाओं जो, जो हमारे कंट्रोल में होती हैं, जैसे कि हाथ हिलाना, पैर हिलाना, तो ये सब जो है ऐच्छिक क्रियाएं हैं। ठीक है, तो इनको ये कंट्रोल करता है। इसके अलावा शरीर के संतुलन को कंट्रोल करता है और मेडुला ऑब्लांगेटा अनैच्छिक क्रियाओं को संतुलित करता है। ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, मेडुला। अगला क्वेश्चन है, किस परमाणु संख्या वाला तत्व एक क्षारीय ऑक्साइड उत्पन्न करेगा? तो आपको पता होगा धातुओं के ऑक्साइड जो है क्षारीय ऑक्साइड होते हैं। ज़्यादातर धातुओं के ऑक्साइड कैसे होते हैं? क्षारीय ऑक्साइड होते हैं और नॉन मेटल्स यानी अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं। तो यहाँ पे धातु कौन सा है? तो 20 जिसका परमाणु क्रमांक होता है ये होता है कैल्शियम। कैल्शियम आपको पता है कि धातु है, अगर नहीं भी पता है तो आप इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं 20 का, तो दो आठ दस आठ अट्ठारह दो बीस। तो आखिरी कक्षा में अगर दो इलेक्ट्रॉन है तो यानी कि ये धातु है। धातुओं की आखिरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है या दो इलेक्ट्रॉन या तीन इलेक्ट्रॉन होता है, तो वो धातुएं होती हैं। बाकी इसके अलावा चार पाँच छः सात या आठ इलेक्ट्रॉन होगा तो वो अधातुएं होंगी, नॉन मेटल होंगी। ठीक है, तो जो कैल्शियम है ये क्या है? धातु है, तो यानी कि इसकी ऑक्साइड क्षारीय होगी। ये क्या है? छः, तो ये कार्बन होता है। कार्बन की ऑक्साइड क्या होती है? सी ओ टू। तो ये सी ओ टू जो है आपको पता होगा कि ये अम्लीय ऑक्साइड होती है। ठीक है, और यहाँ पे सत्रह ये क्लोरीन का होता है, तो क्लोरीन भी जो है अधातु होती है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा दो आठ दस सात सत्रह। तो आखिरी कक्षा में अगर सात इलेक्ट्रॉन है तो यानी कि ये नॉन मेटल है, अधातु है। तो इसकी ऑक्साइड कैसी होगी? तो इसकी ऑक्साइड अम्लीय होगी, ना कि क्षारीय। तो यहाँ पे यही सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसमें प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं? तो सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं कंडरा में। कंडरा जिसको कहते हैं टेंडन, ठीक है, टेंडन या कंडरा कहते हैं। ये हड्डियों को मांसपेशियों से जोड़ता है। यहाँ पे ये है टेंडन जो कि हड्डियों को मांसपेशियों से जोड़ता है। ठीक है, और इसमें प्रचुर मात्रा में सफ़ेद फाइबर पाए जाते हैं। और ये कौन से फाइबर से बना होता है? तो ये कोलोजन फाइबर से बना होता है। ठीक है, कोलोजन फाइबर से बना होता है। और यहाँ पे स्नायु दिया गया है, तो स्नायु, स्नायु जो है इसको कहते हैं लिगामेंट। लिगामेंट ये जो है हड्डियों को हड्डियों से जोड़ता है, और कंडरा यानी कि टेंडन ये हड्डियों को मांसपेशियों से जोड़ता है। ठीक है, यहाँ पे ये क्या है? ये है लिगामेंट यानी कि स्नायु। अगला क्वेश्चन है, अवतल दर्पण का यह उपयोग नहीं है। तो अवतल दर्पण यानी कि कॉनकेव मिरर, तो अवतल दर्पण का प्रयोग वहाँ पे किया जाता है जहाँ पे वस्तुओं को थोड़ा बड़ा देखना होता है या फिर प्रकाश को एक बिंदु पर फोकस करना होता है, ठीक है, तो वहाँ पे अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो हेडलाइट में प्रयोग होता है गाड़ियों के, और इसके अलावा मेकअप मिरर में इसका प्रयोग किया जाता है, सेविंग मिरर में इसका प्रयोग किया जाता है, और डेंटिस्ट लोग भी अवतल दर्पण का ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अवतल दर्पण का प्रयोग कौन सा नहीं होगा, तो रियर व्यू दर्पण के रूप में, रियर व्यू दर्पण के रूप में उत्तल दर्पण का यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रयोग किया जा रहा है, जो गाड़ियों में पीछे का व्यू देखने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो वो होता है उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब थोड़ा छोटा दिखाई देता है और इस कारण से ज़्यादा चीज़ें इसमें देख सकते हैं आप, ठीक है। तो इसलिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है गाड़ियों में पीछे का व्यू देखने के लिए। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका प्रयोग इत्र बनाने के साथ साथ स्वाद के एजेंट के रूप में किया जाता है? तो इत्र यानी परफ्यूम और स्वाद के एजेंट के रूप में ईस्टर का प्रयोग किया जाता है। ईस्टर जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल की अभिक्रिया से प्राप्त होता है, ठीक है। इसमें काफ़ी अच्छी खुशबू होती है, तो इसलिए इसका परफ्यूम यानी कि इत्र बनाने में प्रयोग किया जाता है, और फ्लेवरिंग एजेंट यानी कि स्वाद के एजेंट के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ज़्यादातर बेकरी प्रोडक्ट्स में और आइसक्रीम वगैरह बनाने में और परफ्यूम बनाने में इसका उपयोग होता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ईस्टर। अगला क्वेश्चन है, एक गेंद ऊपर की ओर फेंकी जाती है, ये 80 मीटर की ऊंचाई तक ऊपर जाती है और अपनी मूल स्थिति में वापस लौट आती है। गति के सात सेकंड के बाद इसके विस्थापन का मान क्या होगा? तो यहाँ पे दिया गया एक गेंद है, इसको ऊपर की ओर फेंका जाता है, 80 मीटर की ऊंचाई तक ये जाती है, उसके बाद जो है ये लौट आती है, ठीक है। यहाँ पे लेकिन ये बताना है कि सात सेकंड बाद, गति के सात सेकंड बाद इसके विस्थापन का मान क्या होगा, यानी कि जब इसको फेंका गया था तो सात सेकंड बाद ये कितनी दूरी तक पहुंची रहेगी, ठीक है, वो यहाँ पे बताना है। तो इसके लिए गति का दूसरा समीकरण हम लगाएंगे, S equal to U T plus half A T square, ठीक है। ये होता है गति का दूसरा समीकरण। तो यहाँ पे S equal to U T plus half A T square, S यानी कि विस्थापन कितना होगा ये हमें निकालना है सात सेकंड में। तो यहाँ पे यू यानी कि प्रारंभिक वेग, तो प्रारंभिक वेग हमें नहीं पता है, तो पहले यहाँ पे प्रारंभिक वेग निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो प्रारंभिक वेग यहाँ पे हम निकालेंगे गति के तीसरे समीकरण से, तीसरे समीकरण से निकालेंगे। तीसरा समीकरण होता है v square equal to U square plus two A S, ठीक है। तो यहाँ पे we square यानी कि अंतिम वेग क्या होगा, तो अंतिम वेग होगा जीरो, ठीक है। जब इस वस्तु को फेंका गया होगा तो ग्रेविटी इसको अपनी ओर खींच रही है, ठीक है, ग्रेविटी इसको अपनी ओर खींच रही है, तो इसकी स्पीड को धीरे धीरे ग्रेविटी कम करती जाएगी और जब ये अंतिम समय में पहुंचेगी तो इसकी स्पीड जीरो हो जाएगी, उसके बाद ये वापस लौट आएगी। तो अंतिम वेग क्या होगा, जीरो हो जाएगा, जीरो का स्क्वायर जीरो, ठीक है। और यू स्क्वायर हमें निकालना ही है, यू का मान, तो यू स्क्वायर यहाँ पे हमने लिख लिया टू ए तो यहाँ पे ए यानी कि एक्सलेशन तो यहाँ पे एक्सलेशन क्या होगा? गुरुत्वीय त्वरण होगा और यहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण का मान जो है माइनस टेन लेंगे। माइनस में क्यों लेंगे? तो माइनस में इसलिए लेंगे क्योंकि गेंद को ऊपर की ओर फेंका जा रहा है और पृथ्वी इसको अपनी ओर खींच रही है अपोजिट डायरेक्शन में नीचे की ओर। तो इसलिए जो है माइनस में लिया जाएगा। तो यहाँ पे ए की जगह क्या ले लेंगे? माइनस टेन। ठीक है, इंटू एस क्या हो जाएगा? तो एस यहाँ पे अस्सी मीटर हो जाएगा। ज़ीरो की स्पीड तक आने तक विस्थापन कितना है? अस्सी मीटर है। ठीक है तो अस्सी हो गया। तो यहाँ पे ये हो जाएगा यू स्क्वायर प्लस अस्सी का दस में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आठ सौ और आठ सौ दूनी सोलह सौ तो माइनस सोलह सौ आ जाएगा। ठीक है, माइनस सोलह सौ, ठीक है। यू स्क्वायर माइनस सोलह सौ इक्वल टू ज़ीरो है, यानी कि यू स्क्वायर कितना हो जाएगा? ज़ीरो माइनस सोलह सौ, यानी कि ये सोलह सौ हो जाएगा। ठीक है, यू स्क्वायर कितना है? सोलह सौ तो यू का मान कितना हो जाएगा? रूट सोलह सौ, यानी कि you equal to हो जाएगा चालीस मीटर पर सेकेंड। ये आ गया प्रारंभिक वेग यू का मान। अब यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देंगे, एस हमें निकालना है, यू का मान हो जाएगा चालीस और टी कितना दिया गया सात सेकेंड में हमें बताना है तो सात हो जाएगा और हाफ यहाँ पे प्लस हाफ हो गया, ए का मान माइनस टेन लेंगे, ठीक है, और इंटू टी का स्क्वायर टाइम सात सेकेंड है तो सात का स्क्वायर हो जाएगा फोर्टी नाइन, दो से माइनस टेन जो है पाँच बार जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे चालीस का सात से मल्टीप्लाई होगा तो एस इक्वल टू हो जाएगा दो सौ अस्सी और प्लस में उनचास का पाँच में मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा दो सौ पैंतालीस, ठीक है, और यहाँ पे माइनस था क्योंकि तो ये जो है माइनस होगा, यहाँ पे प्लस नहीं होगा, माइनस, तो 280 में से 245 माइनस होगा तो ये आ जाएगा 35 मीटर, ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा 35 मीटर। अगला क्वेश्चन है, समापन रेखा पार करने के बाद भी एक धावक भागना क्यों जारी रखता है? तो एक धावक जो है समापन रेखा यानी कि फिनिश लाइन पार करने के बाद भी दौड़ता रहता है क्योंकि जो है गति का जड़त्व तो उसे आगे बढ़ाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, गति की जड़ता उसे आगे बढ़ाती है। तो जड़त्व क्या होता है? तो जड़त्व यानी कि लॉ ऑफ इनर्शिया। तो कोई भी वस्तु अगर गतिमान है तो वो गतिमान रहना चाहती है और स्थिर है तो स्थिर रहना चाहती है। तो अगर गतिमान है गतिमान रहना चाहती है तो इसको कहते हैं गति का जड़त्व, और स्थिर वस्तु स्थिर स्थिर रहना चाहती है तो इसको कहते हैं स्थिरता का जड़त्व। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा गति का जड़त्व। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी में एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा किसे अलग करती है? तो जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें एक जिग जैग लाइन होती है, वो जो है धातुओं को अधातुओं से अलग करती है। ये जो है तेरहवां ग्रुप है, तेरहवें ग्रुप में ये पहला जो तत्व है ये है बोरोन। तो बोरोन से लेकर के, बोरोन से शुरू होता है सिलिकॉन, फिर जर्मेनियम, फिर आर्सेनिक, फिर ये है एंटीमनी, फिर टेल्यूरियम, फिर पोलोनियम। तो ये जिग जैग लाइन जो है इसको कहते हैं उपधातु। इसमें सात तत्व हैं टोटल, और ये सभी क्या कहलाते हैं? उपधातु या मेटलॉइड्स कहलाते हैं या अर्धधातु। इसमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं। और ये जिग जैग लाइन जो है धातुओं को अधातुओं से अलग करती है। इसके बाईं तरफ जो है इधर जो है सभी क्या होती हैं? धातुएं होती हैं, ठीक है, इधर धातुएं होती हैं और इस तरफ राइट साइड में अधातुएं होती हैं, ठीक है, इधर जो है नॉन मेटल्स होती हैं। तो ये जो है अधातुओं को धातुओं से अलग करती है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें उपधातुओं में कौन कौन से हैं? तो बोरॉन है, सिलिकॉन और जर्मेनियम, आर्सेनिक, और ये है एंटीमनी और टेलेरियम और पोलोनियम। ये जो है सात तत्व इसमें होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उदाहरणों में से किसमें एक एथलीट का त्वरित वेग अधिकतम होता है? तो एक एथलीट जब वृत्ताकार पथ पर दौड़ता है तो उसका त्वरित वेग अधिकतम होता है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि वृत्ताकार पथ पर मान लीजिए कोई एथलीट ऐसे वृत्ताकार पथ पर दौड़ रहा है तो वृत्ताकार पथ पर दौड़ने पर इसको जो एक्सेलेरेशन मिलता है वो हर पॉइंट पर एक्सेलेरेशन मिलता रहता है, ठीक है, क्योंकि एक्सेलेरेशन हर पॉइंट पर मिलेगा तभी ये वृत्ताकार पथ पर दौड़ पाएगा, नहीं तो ये जो है सीधे निकल जाएगा, ठीक है। तो हर पॉइंट पर इसको एक्सेलेरेशन मिलता है, तो इस कारण से इसका त्वरित वेग अधिकतम होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल में बिजली पारित की जाती है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो सोडियम क्लोराइड यानी कि NaCl, तो इसका जो घोल होता है पानी के साथ, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं ब्राइन, ठीक है, इसको ब्राइन कहते हैं, जिसमें जो है टेन परसेंट सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक होता है, बाकी नाइन्टी परसेंट जो है वाटर होता है, तो इसको क्या कहते हैं? ब्राइन कहते हैं। और इसमें जब इलेक्ट्रिसिटी पास कराई जाती है तो ये जो है बनता है N A O H, N A O H यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस और सी एल टू यानी कि क्लोरीन, ठीक है। तो यहाँ पे इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू लगाना पड़ेगा, यहाँ पे टू और यहाँ पे टू। तो यहाँ पे जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड बनती है जो कि एक क्षार होता है, और क्लोरीन यहाँ पे बनती है, तो इसलिए इसको क्लोर क्षार अपक्रिया भी कहते हैं या क्लोर बेस रिएक्शन भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया था कौन सा उत्पाद बनता है, तो ऑप्शन जो दिए गए हैं उसमें से सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, जीवन के विकास के संबंध में ओपेरिन का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो जीवन के विकास के संबंध में कई साइंटिस्ट ने अपने अपने सिद्धांत दिए हैं, जैसे कि डार्विन का सिद्धांत, लैमार्क का सिद्धांत। इसी तरह से एक साइंटिस्ट थे ओपेरिन, इन्होंने सिद्धांत दिया था रासायनिक विकास का सिद्धांत। तो रासायनिक विकास सिद्धांत इसमें इन्होंने बताया था कि पृथ्वी पर जीवन का विकास रासायनिक पदार्थों के संयोजन के फलस्वरूप हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, इन्होंने रासायनिक विकास का सिद्धांत दिया था। अगला क्वेश्चन है, कार्बन के उपयोग द्वारा अपचयन करके निम्न धातुओं में से किसको नहीं प्राप्त किया जा सकता? तो यहाँ पे दिया गया जस्ता, तांबा, लोहा, सोडियम। ये धातुएं जो है मुक्त रूप से नहीं पाई जाती हैं, ये अयस्क के रूप में पाई जाती हैं।
तो अयस्कों से जो है धातुओं को अलग किया जाता है और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? धातु कर्म कहते हैं या मेटालर्जी कहते हैं। ठीक है, तो इसकी कई विधियां होती हैं, तो उसमें से एक विधि होती है कार्बन अपचयन विधि। तो कार्बन अपचयन विधि के द्वारा जस्ता, तांबा और लोहे को जो है अयस्कों से अलग किया जा सकता है। सोडियम को नहीं अलग किया जा सकता, सोडियम को इलेक्ट्रोलिसिस के माध्यम से अलग किया जा सकता है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सोडियम। ठीक है, कार्बन अपचयन विधि के द्वारा जिनका विद्युत ऋणात्मकता जिनकी कम होती है उनको अलग किया जा सकता है। सोडियम की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा होती है तो इसको जो है नहीं अलग किया जा सकता। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा प्रदान किया गया? तो प्रकाश यानी लाइट को जो है पहले केवल तरंग के रूप में जाना जाता था, लेकिन प्लांक एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसके बारे में काफ़ी स्टडी किया और ये बताया कि प्रकाश ऊर्जा के छोटे-छोटे पैकेट के रूप में होता है जिसको क्वांटा या फोटॉन कहते हैं। ठीक है, तो ये क्वांटम सिद्धांत जो है किसके द्वारा दिया गया? प्लांक के द्वारा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, प्लांक। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि अगला वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.